Hello friends and welcome to VFX vibe once again. So finally मैं Nuke 201 का फर्स्ट वीडियो लॉन्च करने जा रहा हूं, जिसमें हम देखने वाले हैं कि एक फुटेज को किस तरीके से एनालाइज करेंगे एट स्टार्टिंग पॉइंट, और साथ के साथ हम देखने वाले हैं कि किस तरीके से डीग्रेनिंग के प्रोसेस को हम यूज़ करते हैं जब भी हम कोई प्रोजेक्ट शुरू करते हैं, जब भी कोई विजुअल इफेक्ट या इसका पाइपलाइन जब सेट करते हैं तो किस तरीके से डीग्रेनिंग के प्रोसेस को भी हम फॉलो करते हैं, और उसके अलावा किस तरीके से Lens distortion हमारे VFX पाइपलाइन में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, और किस तरीके से Lens distortion को हम ट्रैकिंग के पहले Nuke में फिक्स कर सकते हैं। So without any delay let's get started.
Okay, so इस पूरे सीरीज़ में हम जिस फुटेज पे काम करने वाले हैं, बेसिकली ये आपके स्क्रीन पे दिख रहा है जिस फुटेज पे हम काम करने वाले हैं, इसमें हम बहुत सारी चीज़ें करने वाले हैं। जैसे आप मॉनिटर स्क्रीन रिप्लेस करने वाले हैं, प्रोबेबली इसके पीछे जो आपको ये ओवर एक्सपोज चीज़ें दिख रही हैं उसको भी हम रिप्लेस करने वाले हैं। माइट भी बहुत सी चीज़ें आपको आने वाले वीडियोज़ में आपको दिख जाएंगी कि हम क्या करने वाले हैं। इस वीडियो में जो हम करने वाले हैं बेसिकली सबसे पहला काम हम इस फुटेज को एनालाइज करने वाले हैं कि बेसिकली इसका मूवमेंट कैसा है, इसका डिस्टॉर्शन का रेशियो कैसा है और इसका ग्रेन किस अमाउंट में है। सो, सबसे पहले आपको क्या करना है, जब भी आप कोई नया सीक्वेंस शुरू करें, नया शॉट शुरू करें, नया प्रोजेक्ट शुरू करें, तो आपके सबसे पहले उस शॉट को एनालाइज करना है। जैसे मैं सबसे पहले जो एनालाइज करना प्रीफर करता हूँ वो है मूवमेंट। तो इस फुटेज को प्ले करते हैं और प्ले करके मेरे को पता चलता है कि ये हैंडहेल्ड कैमरा है और कैमरे की मूवमेंट अच्छी खासी है, कैमरा अच्छा खासा मूव हो रहा है, कैमरा आगे की तरफ जा रहा है अपने सीक अपने बेसिकली जो भी आपका मेन आपका रीजन ऑफ इंटरेस्ट है उसकी तरफ जा रहा है। सो ये काफ़ी इम्पोर्टेंट होता है कि आप किसी भी शॉट को एनालाइज करें कि मूवमेंट किस तरीके से है। सो, ये मेरे को देखने के बाद पता चला कि मेरे को इस शॉट को 3D कैमरा ट्रैक करने की ज़रूरत है। जी हाँ, 3D कैमरा ट्रैक करने की ज़रूरत है ताकि मेरे को कैमरा मिल सके जिस तरीके से कैमरा मूव हो रहा है। दूसरी चीज़ जो मैं एनालाइज करना पसंद करता हूँ वो है आपका ग्रेन। तो जैसा आप मैं बहुत पहले भी बता चुका हूँ, बहुत बार बता चुका हूँ कि ग्रेन अगर आपको देखना है तो किसी भी फुटेज के आप ब्लू चैनल में जाएंगे जिसका शॉर्टकट होता है बी कीबोर्ड में, अब बी जैसे हिट करेंगे और प्ले करेंगे तो आपको ग्रेन दिख जाएगा। सिंस हम कैमरे के बारे में कि किस कैमरे से शूट किया है हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे जब हम थ्री डी कैमरा ट्रैक करेंगे। इस कैमरे में मैं बताने वाला हूँ कि बेसिकली हमने एक डी एस एल आर यूज़ किया है जिसका जो आईएसओ है ऑलमोस्ट 300 के करीब में मैंने आईएसओ रखा था, तो आपको ग्रेन अच्छे खासे अमाउंट में मिल जाएंगे। अगेन मैं यहाँ पे बताना चाहूँगा आपको कि कैमरा टू कैमरा ग्रेन का जो शेप होता है, ग्रेन का जो मूवमेंट होता है वो वेरी करता है। तो डीएसएलआर में अलग अलग डीएसएलआर में कैमरे के क्या बोलते हैं आईएसओ या ग्रेन का जो वेरिएशन हो, होता है आपको डिफरेंट डिफरेंट मिल जाएगा। सेम वे फिल्म कैमराज में आपको ग्रेन का वेरिएशन डिफरेंट तरीके से मिल जाएगा। सो, मेरे को अच्छा खासा ग्रेन इसमें दिख रहा है। तीसरी चीज़ जो मैं Analyze करना प्रीफर करता हूँ that is lens distortion. So यहाँ पे अगर मैं आपको Lens distortion का बताना चाहूँ तो आप यहाँ पे दिख रहे हैं कि ये आपको स्ट्रेट लाइन नहीं दिख रही है, जबकि एक्चुअल में जब जो टेबल है, ये बेसिकली ये मेरा वर्किंग स्टेशन है, तो ये टेबल का जो ये है ना, टेबल स्ट्रेट है, ये बेंड हुआ नहीं है, राइट। सो ऑफ कोर्स मेरे को अच्छा खासा DISTORTION का अमाउंट मिल रहा है, राइट। अब DISTORTION क्यों होती है मैं आने वाले इस इसी वीडियो में आने वाले टाइम में थोड़ी देर में मैं बताता हूँ कि DISTORTION क्यों होती है, राइट। उसके अलावा अगर आपको और कोई DISTORTION का अमाउंट देखना है तो आप ये देखिए, ये वॉल जो है स्ट्रेट है या ये जो लाइट का स्टैंड है वो स्ट्रेट है, बट यहाँ पे आपको ये बेंड दिख रहा है। अगेन सेम वे अगर मैं आपको दिखाऊं तो ये जो वॉल है या खिड़की का जो टॉप वाला पोर्शन है आपको बेंड होता हुआ दिख रहा है, राइट, जबकि एक्चुअल में ऐसा नहीं है, जबकि एक्चुअल में स्ट्रेट होना चाहिए। तो मेरे को ये फुटेज देख के ये पता चल रहा है चल रहा है कि इसमें अच्छा खासा मेरे को DISTORTION भी मिल रहा है, नॉइज़ भी मिल रहा है और अच्छी खासी मूवमेंट भी मिल रही है। सो Analyze करने से हमें फ़ायदा क्या होता है कि हमें किस डायरेक्शन में काम करना है वो हमें पता चलता है, राइट। तो सबसे पहले Analyze करने के बाद जो सबसे पहले हम काम करेंगे वो करेंगे कि किस तरीके से हम denoise की या या जो नॉइज़ की इंफॉर्मेशन है या जो ग्रेन की इंफॉर्मेशन है उसको किस तरीके से रिड्यूस किया जा सकता है। सो मल्टीपल तरीके हैं ग्रेन की इंफॉर्मेशन को रिड्यूस करने के। जो बाय डिफॉल्ट इन्फॉर्म जो नोड होता है जो ग्रेन रिड्यूस करता है that is called denoise, और denoise लगाएंगे हम बेसिकली। और denoise में तीन इनपुट्स होते हैं, नॉइज, मोशन, और आगे भी बताऊंगा मोशन और नॉइज किस तरीके से यूज करते हैं, बट फिलहाल हम सोर्स को कनेक्ट करेंगे आपके फुटेज में, राइट। और उसको कनेक्ट करने के बाद मेरे को यहाँ पे एक रीजन मिल जाता है ताकि वो सैंपल कर सके कि कौन से नॉइज है, कौन से ग्रेन को उसको रिमूव करना है। तो ऑलवेज आप ये ध्यान रखेंगे कि कोई भी इमेज का या सीक्वेंस का फ्लैट सरफेस आप यूज करेंगे। अगर आप यहाँ पे ऐसे यूज करेंगे तो ये भी सरफेस काउंट हो रहा है, ये भी काउंट हो रहा है, ये भी काउंट हो रहा है, तो वो प्रॉपर नहीं होगा। ये यहाँ पे काउंट करेंगे तो ये भी प्रॉपर नहीं होगा। सो इधर आप यहाँ पे यूज कर ले, आप यहाँ पे यूज कर ले, आप यहाँ पे यूज कर ले, जो फ्लैट सरफेसेस हैं उनको यूज करें तो ज़्यादा इफेक्टिव होगा ये। और थोड़ा सा सरफेस का एरिया मैं बढ़ाता हूँ। Now again I am going to Check blue channel. Since मैं आपको यहाँ पे दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, ये है आपका विद नॉइज और ये है आपका विदाउट नॉइज। तो आप इसमें बहुत ही ड्रास्टिक चेंजेस देख रहे हैं कि आपका नॉइज एक हद तक कम हुआ है। आपको अगर और नॉइज कम करना है, आपको और ज़्यादा नॉइज कम करना है, तो आप क्या कर सकते हैं, आप डी नॉइज की इंफॉर्मेशन को थोड़ा सा चेंज कर सकते हैं, राइट। बट फिलहाल मेरे को लगता है since it's a DSLR footage, तो डी नॉइज करने से भी बहुत ज़्यादा मेरे को फ़ायदा नहीं होगा, सिंस मेरे को एक अच्छे लेवल पे नॉइज की इंफॉर्मेशन यहाँ पे रिड्यूस हो गई है। तो I am happy with it, since it's not perfect but yes I am happy with कि हाँ ये नॉइज का इंफॉर्मेशन थोड़ा कम हो गया है। नाउ इसके बाद हम क्या कर सकते हैं, सिंस डीनॉइज काफ़ी हैवी नोड होता है तो मैं क्या करना प्रीफर करता हूँ पर्सनली, डीनॉइज करने के बाद मैं इसको रेंडर आउट कर लेता हूँ। यहाँ पे मैं वन कर देता हूँ ताकि एक ही प्रॉपर्टी मेरे को दिखे, एंड इसको रेंडर आउट कर लेता हूँ मैं। So right now what I am going to do, just I am going to two zero one and we can do make a new folder that is called uh, denoise sequence, right, denoise sequence, and मैं यहाँ पे फाइल का नाम देता हूँ dn, that is denoise underscore frame padding 1234, and uh, that will be TGA, right. Since ये TGA में सीक्वेंस है तो TGA में करेंगे हम। अब यहाँ पे कंप्रेशन कर देता हूँ नन, बाकी कुछ भी चेंज चेंज नहीं करेंगे हम। यहाँ पे करेंगे global, that will be 0 to 88. Just hit OK and I'll come back when it's done. Okay, so हमारा रेंडर हो चुका है डन। जस्ट मैं इसको इंपोर्ट करता हूँ। Right now what I'm going to do, साथ के साथ हम क्या करेंगे, अपने फाइल को अरेंज करते चलेंगे ताकि हमें आने वाले टाइम में कोई प्रॉब्लम ना हो। तो what I am going to do, just I am going to take a backdrop node and here I am going to type like a denoised, something like that, right? And इसको कर देते हैं डिसेबल ताकि प्रोसेसिंग में टाइम ना लगे। ये अपना आ गया डी नॉइज फुटेज एक लिमिट तक, 100% तो डी नॉइज नहीं हुआ। आप डी नॉइज करने के लिए थर्ड पार्टी प्लगइन भी यूज कर सकते हैं, it's totally up to you, but फिलहाल uh, मेरा काम इसी से हो जाएगा, so I am doing that. Okay, so ये फुटेज ऑलमोस्ट डीनॉइज हो चुकी है and what we have to do now कि किस तरीके से हम इसके Lens distortion को, जो हमारा अगला स्टेप होगा कि किस तरीके से हम इसके Lens distortion को रिमूव कर दें। तो बेसिकली Lens distortion रिमूव करने से पहले हमें ये जानना ज़रूरी है कि Lens distortion बेसिकली होता क्यों है, राइट।
सो नॉर्मली जब हम कैमरे से शूट करते हैं तो कैमरे के आगे लेंसेज लगे रहते हैं जिसके थ्रू लाइट एंटर होती है एंड इंफॉर्मेशन आपके सेंसर्स तक जाती है एंड वो इंफॉर्मेशन को स्टोर करते हैं। तो बेसिकली जो लेंसेज होते हैं वो आपके ग्लास मटेरियल से बने होते हैं, राइट। एंड ग्लास मटेरियल क्या है, आपका एक डिफरेंट सोर्स है या डिफरेंट मीडियम है लाइट के ट्रेवल होने का, राइट। जैसे एयर एक मीडियम है, लाइक वाटर एक मीडियम है, ग्लास एक मीडियम है। सो नॉर्मली एक चीज़ मैं यहाँ पे आपको बताना चाहूँगा कि जो DISTORTION का अमाउंट है आपके footage के एजेस पे ज़्यादा इफेक्टिव होता है, सेंटर पे उतना ही कम होता है। मतलब सेंटर पे बहुत कम इफेक्ट आएगा DISTORTION का, और जैसे जैसे आप एज की तरफ जाओगे DISTORTION का अमाउंट उतना बढ़ता जाएगा। ऐसा क्यों होता है कि जब भी लाइट आपके मिरर में एंटर होती है, और जो आपको पता होगा कि लाइट बेसिकली जो लेंसेज में मिरर लगे होते हैं, वो मिरर भी कॉन्वेक्स और कॉनकेव दो तरह के और बहुत तरह के मिरर होते हैं जो हमने फिजिक्स में पढ़ा था। मेजरली हमारे लेंसेज में कॉन्वेक्स लेंसेज लगे होते हैं। जो शेप क्या होता है, कॉन्वेक्स जो शेप होता है बेसिकली जब भी लाइट उसके एजेस से एंटर होती है, या सबसे पहले जो लाइट कभी भी एक मीडियम से दूसरे मीडियम में एंटर करती है तो वो अपना पाथ चेंज करती है, वो अपने नॉर्मल के टुवर्ड्स बेंड होती है। मतलब जैसे रेयरर मीडियम से डेंसर मीडियम में एंटर करेगी तो वो लाइट जो है वो अपने नॉर्मल की तरफ मुड़ जाएगी, और सेम वे डेंसर मीडियम से रेयरर मीडियम में जाएगी तो नॉर्मल से दूर मुड़ जाएगी। बेसिकली ये लॉ ऑफ रिफ्रैक्शन होता है, अगर आपने फिजिक्स पढ़ी है तो आपको पता होगा। तो एजेस पे क्या होता है ना, एजेस पे बहुत ज़्यादा बेंड आपको मिलता है due to convex shape of that particular lens, right. So ये बेसिकली पूरा फंडा है आपके Lens distortion का। और दुनिया में कोई ऐसा कैमरा नहीं बना है, दुनिया में कोई ऐसा लेंस नहीं बना है जो DISTORTION को ज़ीरो परसेंट कर सके, right. So always you have to keep it in mind कि आप अगर किसी भी कैमरा से शूट कर रहे हो, किसी भी लेंस से शूट कर रहे हो, तो आपको DISTORTION आएगी ही आएगी। और VFX का पाइपलाइन ये कहता है, नॉर्मली ये हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं होता है, बहुत लोग फॉलो करते हैं बट नहीं करते हैं, बट आपको ये फॉलो करना इसलिए ज़रूरी है कि आपको एग्जैक्टली सॉफ्टवेयर को एग्जैक्ट इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करनी है अगर आपको थ्री डी ट्रैक वगैरह करना है तो, राइट। सो, हम अनडिस्टॉर्ट कैसे कर सकते हैं Nuke के अंदर या किसी भी ट्रैकिंग एप्लीकेशन अगर आप यूज़ कर रहे हो, इधर you are using P F track, इधर using Boujou, Syntheyes, three D equalizer, हर एप्लीकेशन में आपको Lens distortion के ऑप्शन मिलेंगे। Same way we have multiple options for lens distortion in Nuke, to fix lens distortion in Nuke. कैसे कर सकते हैं, आप राइट क्लिक करेंगे या सॉरी आप टैब हिट करेंगे और टैब हिट करने के बाद आप टाइप करेंगे Lens distortion, तो Lens distortion का आपको ऑप्शन नोड मिलेगा। अ, इसमें दो तरीके के Lens distortion मिलेंगे, जो कि ये एक नए, नया lens distortion, updated lens distortion का नोड है, और साथ के साथ अगर आपको पुराना चाहिए तो आप अदर्स में जाएंगे, ऑल प्लगइन्स में जाएंगे और अपडेट करेंगे। तो अपडेट करने के बाद जैसे ही एक और बार Lens distortion टाइप करेंगे तो आपको दो तरीके के Lens distortion मिलेंगे, Lens distortion ट्रांसफॉर्म और Lens distortion एल। तो this is the older one और this is the newer one. आप कोई भी यूज कर सकते हो lens distortion, is totally up to you, right. अब बेसिकली Lens distortion का जो प्रोसेस होता है, आपको चेकर बोर्ड शूट करना चाहिए। आइडियली आपको चेकर बोर्ड शूट करना चाहिए, और चेकर बोर्ड शूट करने के भी बहुत सारे आपको मेजर्स ध्यान में रखने पड़ेंगे, जैसे वो चेकर बोर्ड डिस्टॉर्टेड ना हो खुद, या चेकर बोर्ड एक बिल्कुल फ्लैट सरफेस पे होना चाहिए और बिल्कुल फ्लैट आपको क्लिक करना पड़ेगा, वीडियो शूट करना पड़ेगा, इमेज क्लिक करनी पड़ेगी for checker board and all. But इस केस में मैंने चेकर बोर्ड शूट नहीं किया था, सिंस मैं लॉकडाउन में मैं चेकर बोर्ड प्रिंट आउट वगैरह नहीं ले सका था। सो, अगर इस सिनारियो में अगर मेरे को Lens distortion फिक्स करना हो तो कैसे करेंगे? आप ये भी यूज़ कर सकते हैं, आप ये भी यूज़ कर सकते हैं। मेरे को बहुत ज़्यादा आसान लगता है ये यूज़ करना, that's why I am using it. So आपको क्या ध्यान देना है कि बेसिकली आपको जो पता है कि ये चीज़ जो है वो स्ट्रेट है, राइट। जैसे ये लाइन स्ट्रेट होगी, ये लाइन स्ट्रेट होगी, ये वाला स्ट्रेट होगा, ये पोर्शन स्ट्रेट होगा, ये पोर्शन स्ट्रेट होगा। तो आपको सॉफ्टवेयर को बताना है, आपको इस नोट को बताना है कि बेसिकली बॉस ये लाइन जो है वो स्ट्रेट होगी। सो उसके लिए क्या करेंगे, आप जाएंगे लाइन एनालिसिस, एनालिसिस में और यहां से करेंगे drawing mode on, right. Right now what I am going to do, मैं सबसे पहले इस लाइन को सेलेक्ट करता हूं। ड्राइंग मोड ऑन करने के बाद I am going to click once and I am going to second time, और आपको जहां तक लाइन प्रॉपर दिख रही है आप वहां पे मिनिमम तीन पॉइंट रखिए, राइट क्लिक कीजिए, आपका लाइन यहां से ड्रॉ हो जाएगा, right. Right now I can draw one more line over here Y axis में। जैसे मेरे को पता है कि ये स्ट्रेट है, ऑब्वियस ये बेंड नहीं होगा। सो That's the thing. Same way आप ये लाइन भी ड्रॉ कर सकते हैं, बिल्कुल ये लाइन स्ट्रेट होगी और है भी। सो, बहुत ही प्रिसाइजली आपको ये करना चाहिए, right. Same way what I am going to do, मैं ये वाली लाइन जो है ये भी स्ट्रेट है, so I am going to tell software की बॉस ये लाइन स्ट्रेट लाइन है। सेम वे आप ये लाइन भी सॉफ्टवेयर को बता सकते हो। आप, आप तीन से ज़्यादा भी क्लिक कर सकते हो, it's totally up to you. इसमें कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि तीन ही क्लिक करोगे, आप चार भी कर सकते हो शेप देने के लिए। Same way I can click over here, one point, two point, three point and four point, five point भी कर सकते हो, it's totally up to you. Line, अ, वो प्रॉपर पता होनी चाहिए, जैसे वन पॉइंट, सॉफ्टवेयर कंफ्यूज नहीं होना चाहिए कि बॉस स्ट्रेट है कि बेंड है, राइट। दो तीन लाइन आप चाहें तो इधर भी क्रिएट कर सकते हैं, जैसे आप सेंटर में भी करते हैं, हालांकि सेंटर पे इतनी, अ, बेंडिंग की इंफॉर्मेशन नहीं रहती है, सो उसमें कोई प्रॉब्लम मेजरली नहीं होनी चाहिए। सो यहाँ पे माइट भी थोड़ी प्रॉब्लम हो गई है मेरे को, so I can delete last point कर सकता हूँ, वो थोड़ी सी गड़बड़ हो गई थी, या डिलीट ला-, लास्ट लाइन कर देता हूँ, मेरे को लग रहा है थोड़ी प्रॉब्लम हो गई थी तो वो कर सकते हैं, कोई इश्यू नहीं है। आप डिलीट लास्ट पॉइंट कर दें, मैं यहाँ पे ड्रॉ कर, कर देता हूँ। जो आप श्योर हैं कि ये स्ट्रेट लाइन होगी वहीं पे ड्रॉ करेंगे आप, राइट। सो जैसे, आ, ये वाली लाइन स्ट्रेट लाइन है यहाँ पे जो ये दिख रही है आपको, आ, टाइलिंग वाली, तो ऑलमोस्ट मेरे को लगता है कि, आ, गुड टू गो। आप दो तीन भी लाइन से काम चला सकते हैं, आप जितना चाहें उतना क्लिक कर सकते हैं, जितना ज़्यादा करेंगे उतना सॉफ्टवेयर को आसानी होगी। Now I can hit analyse lines, right. So जैसे ही आप एनालाइज लाइन पे क्लिक करेंगे आप देखेंगे कि टेक अल्टीमेटली क्या हुआ, आपके जितने भी, अ, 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 बेंडेड चीजें थी बिल्कुल स्ट्रेट हो गई हैं, राइट। सी सी वन टू वन टू, देखो, so everything is straight now. So this much distortion we are having, जब भी हमने शूट किया तो इतना DISTORTION हम लोग को, अ, मिल रहा है, राइट। सो आप बेसिकली अगर बिना डिस्टॉर्ट अनडिस्टॉर्ट किए हुए ट्रैक करेंगे तो ऑब्वियस कैमरे को वो DISTORTION भी कैलकुलेट करके आपको, अ, अ, ट्रैक करके देगा। हालांकि कैमरा ट्रैकिंग में भी ऑप्शन होता है कि आप डायरेक्टली, अ, Lens distortion उसको बता सको, जो हम आने वाले टाइम में देखेंगे, जो नेक्स्ट वीडियो होगा उसमें हम देखेंगे ट्रैकिंग में किस तरीके से DISTORTION कैलकुलेट कर सकते हैं, बट वो एक्यूरेट नहीं होता। हालांकि बहुत ज़्यादा एक्यूरेट ये भी नहीं है। मैं हमेशा प्रीफर करता हूँ कि आप चेकर बोर्ड या लाइन ग्रिड जरूर से शूट करें।
सो, इस तरीके से आप बिल्कुल सिंपल तरीके से आप क्या कर सकते हैं, DISTORTION को कैलकुलेट कर सकते हैं। तो होप आपको ये चीज़ समझ में आई होगी कि DISTORTION क्या होता है, DISTORTION, अ, किस तरीके से हम लोग फिक्स कर सकते हैं किसी भी, अ, अ, ट्रैकिंग सॉफ्टवेयर में, किसी भी ट्रैकिंग एप्लीकेशन में, राइट। सो आज के लिए आई गेस इतना काफ़ी रहेगा, अ, वर्क फ्लो को समझने के लिए। नेक्स्ट वीडियो में हम, अ, देखेंगे कि किस तरीके से ओवर स्कैन इमेज को रेंडर आउट करेंगे और उस इमेज पे किस तरीके से थ्री डी ट्रैकिंग करेंगे और कैमरे की इंफॉर्मेशन को हम लोग एक्सट्रैक्ट करेंगे। तो आई होप आपको ये वीडियो, अ, अच्छा लगा होगा, आपको कुछ नई इंफॉर्मेशन पता चली होगी एंड आपने इस वीडियो से ज़रूर से कुछ सीखा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब किए बिना ना जाएं। With this said, this is vfxvibe signing off. Have a good day.